Welcome everybody. एक क्वेश्चन आई है जो कि EWS Certificate से रिलेटेड है। इनका कहना है कि जो इनका सर्टिफिकेट है ये क्रूशियल डेट का नहीं बना हुआ है, 2021-22 का रिसेंट का बना हुआ है और इनके पास जो है वो एक डिक्लेरेशन फॉर्म भी है, डिक्लेरेशन पेपर भी है, जिसमें ये इन्होंने कहा है कि दो हज़ार अठारह उन्नीस और बीस इक्कीस में जो है ये उन्नीस बीस में जो है ये ई डब्ल्यू एस में लाई करते थे। तो अगर इन्हें प्रोविजनल मिलेगा तो बाद में जो है क्या इसे डिपार्टमेंट एक्सेप्ट करेगी या फिर नहीं करेगी, और इससे जो है क्या कुछ प्रॉब्लम हो सकती है या नहीं हो सकती है, क्योंकि इनके पास और सभी जो डॉक्यूमेंट्स है वो सभी ऑथेंटिक है, बस ई डब्ल्यू एस है वो क्रूशियल डेट का नहीं है। तो देखिए प्रणय तिवारी, सबसे पहले बात कि आप जो है वो ज़्यादा घबराएँ नहीं, और ऐसे केसेस में जो है वो डिपार्टमेंट जो है वो कभी-कभी जो है वो आपको फॉर्मेट भेजती है कि आप जो है वो अगर आपके पास प्रोविजनल मिला है तो आप जो है वो एक नया EWS Certificate बनवा के भेज दें कि अभी जो है वो आप ई डब्ल्यू एस में लाई कर रहे हैं, क्योंकि बैक डेट का तो बनता नहीं है। तो वहाँ पे जैसे ही आप जाएंगे तो क्रूशियल डेट का आपके पास सर्टिफिकेट नहीं होने की वजह से वहाँ पे भी जो है आपसे एक फॉर्म भरवाया जाएगा कि आपको प्रोविजनली इस कारण से एक्सेप्ट किया जा रहा है क्योंकि आपके पास जो है वो क्रूशियल डेट का सर्टिफिकेट नहीं है। और बाद में जब ये डिपार्टमेंट के ऊपर हो जाती है, जैसे अगर सपोज कीजिए कि आप एन आर रीजन से बिलोंग करते हो तो और आपकी जो है वो जॉब अगर कहीं दूसरे जो है वो डिपार्टमेंट में लग रही है, जो कि आपकी अगर सपोज कीजिए कि एस आर रीजन में जो है वो कोई डिपार्टमेंट है, तो वो डिपार्टमेंट के हाथ में पूरी बात हो जाती है कि वो आपसे जो है वो कैसे टैकल करती है। लेकिन अमूमन यही प्रोसीजर रहता है कि वो जो है वो आपको एक फॉर्मेट भेजते हैं और आपको जो है वो अगर बैक डेट का है तो बैक डेट का प्रोड्यूस कीजिए, नहीं तो आपसे जो है वो रिसेंट का चीज़ मांगा जाता है और जो जो चीज़ जो है वो स्पेसिफाइड होना चाहिए कि डब्ल्यू एस पे, वो सभी चीज़ आपको जो है वो उसी फॉर्मेट पे या फिर वैसे ही फॉर्मेट का जो है आपको भेजना चाहिए, भेजना पड़ेगा, तब जो है वो आपको हंड्रेड परसेंट जॉब मिल जाएगी। ऐसा नहीं है कि आपको जो है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा, इस बात के लिए आश्वस्त रहें। बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ ऐसा होता है, लेकिन डायरेक्ट जो है उन्हें रिजेक्ट नहीं कर दिया जाता है, उन्हें जो है वो दो तीन बार मौका दिया जाता है। अगर फिर भी वो दो तीन मौके में भी जो है वो डिपार्टमेंट को नहीं दे पाते हैं ई डब्ल्यू एस, तब उनका कैंडिडेट रद्द होता है और उनका जो है वो सीट वैकेंट कर दिया जाता है। तो आप जो है वो ज़्यादा टेंशन नहीं ले, आपके पास जो है वो डॉक्यूमेंट्स है तो प्रोविजनल मिलेगा, फिर बाद में जो है आपसे जो है वो अगर ई डब्ल्यू एस मांगा जाता है तो आपका नया बना हुआ है, आप इसी को जो है वो दे सकते हैं। और अगर जो है ये नेक्स्ट ईयर तक बात चली जाती है तो फिर आप नया वाला फिर से दे दीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।